लोहिया महाविद्यालय के नियमित विद्यार्थियों का अभिनंदन। B.A. Part तृतीय के Paper 1st को हम आज पढ़ने जा रहे हैं और जैसा कि महादेवी वर्मा की कविता हमने पढ़ी थी कल के लेक्चर में, और आज अपन महादेवी वर्मा की दूसरी कविता जो आपके सिलेबस में है वो पढ़ने जा रहे हैं। तुम मुझ में प्रिय फिर परिचय क्या, महादेवी वर्मा की यह कविता आपके सिलेबस में है। तो इसमें महादेवी वर्मा अपने प्रियतम को, असीम प्रियतम को जो अलौकिक है, उनको प्रणय निवेदन करती हुई बात कर रही हैं और उनका ये कहना है कि हे प्रिय, तुम मुझमें हो, फिर किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है। तो वो एकात्म कैसे है, उसी का यहाँ वर्णन किया गया है। तो देखिए, चलते हैं, करते हैं अपन व्याख्या। तुम मुझमें प्रिय फिर परिचय क्या, तारक में छवि प्राणों में स्मृति, पलकों में नीरव पद की गति, लघु उर में पलकों की संसृति, भर लाई हूँ तेरा चंचल, और करूँ जग में संचय क्या। महादेवी वर्मा अपने प्रिय से एकाकार होते हुए कहती हैं, हे प्रिय तुम मुझमें प्रिय। यहाँ प्रणय निवेदन करती हुई महादेवी वर्मा अपने प्रिय के साथ एकाकार होती हुई कहती हैं, हे प्रिय तुम मुझमें हो, मुझी में समाये हुए हो, फिर मैं अपना परिचय क्या दूं। भला कोई किसी अभेद्य का कैसे परिचय दे, जो एकाकार हो उसका क्या परिचय हो। तो अद्वैत है तो उसमें कोई दो चीज है ही नहीं। तो कवयित्री कहती है कि तुम मुझी में समाये हुए हो, फिर मैं अपना अलग से परिचय क्या दूं। तारक में छवि प्राणों में स्मृति, पलकों में नीरव पद की गति। कवयित्री कहती है कि मेरे नेत्र तारकों में आपकी छवि समाई हुई है। आंखों के जो तारक हैं उनमें आप ही की छवि, छाया चित्र जो है वो समाया हुआ है। और प्राणों में स्मृति, प्राण मात्र में, मेरे प्राणों में आपकी स्मृतियां समाई हुई है। महादेवी जी कहती हैं पलकों में नीरव पद की गति, और जो आंखों की पलकें हैं उनमें आपकी पदचाप जो है वो उसकी गति सुनाई देती है। नीरव यानी शब्दहीन, वो पद चाप जो शब्दहीन है वो मेरी पलकों में समाई हुई है। यानी जब आंखें बंद करती हैं तो पलकों में अज्ञात प्रियतम जो है, परमात्मा रूपी प्रियतम है, उनके चरणों की जो गति है, पैरों की जो गति है, वो सुनाई देती है। नेत्र तारकों में जो है उनकी छवि समाई हुई है और प्राणों में अनंत स्मृतियाँ हैं। लघु उर में पुलकों की संस्कृति, यहाँ पलकों छपा हुआ है, आप पुलकों पढ़ना इसको, एडिटिंग में दिक्कत हो गई थोड़ी। लघु उर में पलकों की संस्कृति, कवयित्री कहती है कि मेरे छोटे से हृदय में बहुत सारी पुलकों की, यानी जो प्रिय से मिलन की जो पुलक है, खुशी है, प्रसन्नता है, स्मृतियों की पुलक है, उनका संसार बसा हुआ है। भर लाई हूँ तेरी चंचल, और करूँ जग में संचय क्या। कवयित्री कहती है कि मेरे छोटे से हृदय में क्या भर के लाई हूँ, प्रियतम की चंचल बहुत सारी जो पुलक है, स्मृतियाँ, जो यादें हैं, जो सिहरन है, उनका संसार बसा हुआ है, स्मृतियों का संसार बसा हुआ है और बहुत सारी खुशियाँ हैं, पुलक हैं, प्रसन्नता है, उन प्रसन्नताओं का संसार जो है वो भरा हुआ है। और करूँ जग में संचय क्या, कि इस संसार से तो भला और क्या संचय करूँ, क्या इकट्ठा करूँ, यही मेरे लिए बहुत सारी चीज़ें हैं और यही मैं लेकर के, कवयित्री कहती है कि परमात्मा रूपी प्रियतम को समर्पित करना चाहती हूँ, यही लेकर के मिलना चाहती हूँ और यही परिचय है। तेरा मुख सहास अरुणोदय परछाई रजनी विषादमय, वह जागृति वह नींद स्वप्न में, खेल खेल थक थक सोने दे, मैं समझूँगी सृष्टि प्रलय क्या। महादेवी जी वर्णन करते हुए कहती हैं कि अपने प्रिय को समर्पित करते हुए अपने प्रेम को और अपने को एकाकार बताते हुए कहती हैं कि हे प्रिय, तुम्हारा मुख जो है उनकी, उसकी जो हास्य है, साहस यानी जो मुस्कुराहट, हँसी जो है, उसमें प्रातःकाल का सूर्य उदित होता है। अरुणोदय क्या होता है? लालिमा युक्त सुबह का सवेरे सवेरे का जो सूर्य होता है वह। तो कवयित्री कहती है कि तुम्हारा मुख जो है वो उसकी हँसी तो सवेरे के समान, प्रातःकालीन सूर्य के समान चमकदार है, परछाई रजनी विषाद में, और तुम्हारी जो परछाई है वो रात्रि का विषाद है। कि प्रियतम की परछाई रात्रि है तो सवेरा मुख की खुशी और हँसी है। वह जागृति वह नींद स्वप्न में, कि वो जो मुख का हास्य है वो तो जागृति उत्पन्न करता है। प्रियतम का जो हास्य है वो प्रातःकालीन सुषमा को बिखेर देने वाला है, जागृति लाने वाला है, और जो विषाद में रात्रि है, परछाई जो है वो विषाद में रात्रि है, पर वो विषाद की रात्रि भी सपनों में भरी हुई नींद को का विचरण कराती है, सपनों का विचरण नींद में कराती है। वह जागृति, वह नींद स्वप्न में, जो परछाई है, जो रात्रि है, वो सपनों से भरी हुई नींद के समान है। खेल खेल थक थक सोने दे, कवयित्री कहती है कि चाहे दिन हो चाहे रात हो, खेल खेल के सपनों को पा पा करके थक थक करके सोने दो। मैं समझूँगी सृष्टि प्रलय क्या। कवयित्री कहती है कि चिर निद्रा में सो जाने से पहले खूब खेल लेना चाहती हैं और कवयित्री कहती है मैं समझूँगी कि क्या तो सृष्टि है और क्या प्रलय है, यानी नाश और निर्माण, कुछ भी नहीं है इसके आगे। जो प्रिय से प्राप्त सुख है, जो कभी हँसी और कभी नींद में जागृति और कभी सपनों में विचरण करना, सृष्टि और प्रलय इसके आगे मेरे सामने कुछ भी नहीं है। तेरा अधर विचुंबित प्याला, तेरी ही स्मित मिश्रित हाला, तेरा ही मानस मधुशाला, फिर पूछूँ क्या मेरे साकी, देते हो मधुमय विस्मय क्या। महादेवी वर्मा वर्णन करती है कि हे प्रिय, तुम्हारे अधर जो है वो प्याले के समान है। विचुंबित यानी चूमा हुआ, कि वह प्याला जिसको चूम करके कोई मदिरा पीता है, तो तुम्हारे अधर जो हैं, होठ जो हैं, वो प्याले के समान है। तेरी ही स्मित मिश्रित हाला, और उस प्याले में तुम्हारी मुस्कुरान, स्मित यानी मुस्कुराहट, तुम्हारी मुस्कुराहट मिश्रित मदिरा है। उसको चूम लेने से जो है एक मदिरा का नशा होता है। तेरा ही मानस मधुशाला, हे प्रियतम, तुम्हारा ही मानस जो है वो मधुशाला के समान है कि तुम्हारा मानस तो मधुशाला है और उसमें तुम्हारे अधर जो है वो वह प्याला है जिसको का चुंबन करने से जो मुस्कुराहट मिश्रित मदिरा है वो छिटक जाती है, उसका नशा हो जाता है। फिर पूछूँ क्या मेरे साकी, देते हो मधुमय विस्मय क्या। कवयित्री कहती है, महादेवी वर्मा कहती है, अतः हे साकी, जब तुम ही पिलाने वाले हो तो मैं क्या पूछूँ। साकी यानी मदिरा पिलाने वाला, तो मैं उस साकी से क्या पूछूँ कि तुम मधुमय देते हो या विषमय देते हो, क्या देते हो। यानी संदेह की स्थिति तो है ही नहीं, क्योंकि जब प्रियतम स्वयं ही देने वाले हैं, स्वयं ही साकी हैं, तो फिर वो अमृत दे रहे हैं या विष दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, इसको पूछने का कोई औचित्य नहीं नहीं है, क्योंकि प्रेम तो प्रेम है और प्रेम में एकाकार हो जाता है व्यक्ति, तो उसके लिए विष और अमृत दोनों कोई मायने नहीं रखते हैं, प्रेम ही सबसे ऊपर रहता है। तो कोमल कांत पदावली में और उद्दीपन रूप में कवयित्री ने अपनी मन की भावनाओं को व्यक्त किया है। इसमें गीतात्मकता भी है और संवेदनशीलता भी है, अनुप्रास, रूपक, उपमा अलंकारों का प्रयोग किया गया है। इस प्रकार इसको पढ़िएगा बच्चों और समझने की कोशिश करना। महाविद्यालय के इस यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कीजिएगा। धन्यवाद मुझे सुनने के लिए।